जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, इस वक्त मैं ऑन बोर्ड हूँ one two zero zero four New Delhi Lucknow Shatabdi express train में। दोस्तों, अपनी Shatabdi express train Kanpur central railway station से डिपार्ट हो करके लखनऊ रेलवे स्टेशन की तरफ बढ़ रही है। आज के इस वीडियो में हम आप सभी को जो कानपुर लखनऊ रेल प्रखंड पर स्पीड अपग्रेडेशन के लिए कार्य चल रहा है उसकी ताज़ा अपडेट देंगे, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। दोस्तों, ये वीडियो है 9 मार्च 2024 का, तो बिना देरी किए हुए आज की अपडेट को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को मालूम होगा, अपने पूरे देश में जितने भी रेल सेक्शन हैं, जितने भी रेल ट्रैक हैं, सभी ट्रैकों को दोस्तों अपग्रेड किया जा रहा है स्पीड बढ़ाने के लिए। उसी में दोस्तों अपना लखनऊ सीतापुर रेल प्रखंड भी शामिल है। यहाँ पर देख सकते हैं जो स्लीपर बिछाने का कार्य है वो किया जा रहा है। सामने आप सभी को स्लीपर रखे हुए यहाँ पर नज़र आ रहे होंगे। दोस्तों, आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग हमसे जुड़ने के लिए हमारे YouTube channel RF RAHUL vlogs को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि जब मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन मैसेज आप लोगों से मिस ना होने पाए। सामने आप सभी को दोस्तों ट्रैक के सामने जो पिलर्स हैं वो यहाँ पर नज़र आ रहे होंगे और यहाँ पर देख सकते हैं जो सुरक्षा दीवार है वो ट्रैक के किनारे बना ली गई है। लखनऊ सीतापुर रेल प्रखंड पर दोस्तों कई जगहों पर दीवार बना ली गई है तो कई जगहों पर दीवार अभी नहीं बनी है। कार्य दोस्तों तेज़ी के साथ किए जा रहे हैं, इसमें अभी थोड़ा टाइम लगेगा। फ़िलहाल लखनऊ कानपुर रेल प्रखंड पर पहले स्पीड को 130 किलोमीटर प्रति घंटा किया जाएगा और उसके बाद जब दोस्तों 130 की रफ्तार से ट्रेनें चलने लगेंगी, फिर उसके बाद इस पर 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ट्रेनों को दौड़ाया जाएगा। देख सकते हैं कानपुर रेल रूट दोस्तों जो है ये बिल्कुल सीधा रेल रूट है, तो इसलिए इसको 160 किलोमीटर के लिए बनाया जा रहा है, तैयार किया जा रहा है। सामने आप सभी को ओएचई के जो मास्ट हैं वो यहाँ पर रखे हुए नज़र आ रहे होंगे। जितने भी ओएचई के मास्ट हैं लखनऊ कानपुर रेल प्रखंड पर, इनको हटा करके नए मास्ट लगाए जा रहे हैं। सामने आप सभी को सुरक्षा दीवार जो है वो नज़र आ रही होगी। दोस्तों, यह सुरक्षा दीवार ट्रैक के दोनों तरफ बनाई जा रही है। और दोस्तों, प्रिंट मीडिया के माध्यम से न्यूज़ निकल के आई थी, लखनऊ कानपुर रेल प्रखंड को फोर ट्रैक किया जाएगा, यानी कि अभी फ़िलहाल लखनऊ कानपुर रेल प्रखंड पर दो ही ट्रैक हैं। इनकी जो संख्या है आने वाले समय में वो चार हो जाएगी, जिसके लिए तैयारी काफ़ी ज़ोरों के साथ चल रही है। रेल बेड बनाने का जो कार्य है वो किया जा रहा है और जो छोटे-मोटे पुल पुलियाँ हैं वहाँ पर भी कार्य चल रहा है। हम आप सभी को दिखाएँगे। आप लोग वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। लखनऊ कानपुर रेल प्रखंड पर चार ट्रैक आसानी से पड़ सकते हैं, क्योंकि दोस्तों आप लोगों को भी मालूम होगा स्पेस काफ़ी ज़्यादा है लखनऊ कानपुर रेल प्रखंड पर। यहाँ पर काफ़ी सारे ट्रैक और बिछाए जा सकते हैं। पुराने स्लीपर्स आप सभी को ट्रैक के बगल में रखे हुए नज़र आ रहे होंगे। जितने भी कानपुर लखनऊ रेल प्रखंड पर पुराने वाले स्लीपर्स थे, उनको हटा करके नए स्लीपर्स भी डाले जा रहे हैं। और लखनऊ कानपुर रेल प्रखंड पर जितनी भी क्रॉसिंग पड़ती हैं तो उन क्रॉसिंग पर जो अंडरपास बनाने का कार्य है वो भी किया जा रहा है, जिससे कि दोस्तों आने वाले समय में जो क्रॉसिंग की समस्या है वो ख़त्म हो जाए। यानी कि जैसा कि आप लोगों को मालूम होगा दोस्तों, क्रॉसिंग पर ज़्यादातर जो हादसे हैं वो होते रहते हैं। तो रेलवे ने सबसे बड़ा और सबसे अच्छा काम किया है, क्रॉसिंग को हटाया जा रहा है, अंडरपास जो हैं वो बनाए जा रहे हैं। ये काफ़ी अच्छा लगा। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप सभी को ये वीडियो कानपुर लखनऊ रेल प्रखंड का कैसा लगा। आप लोग भी हमें वीडियो बना करके भेज सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर आप सभी को वीडियो के स्टार्टिंग में मिल जाएगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर है दोस्तों nine zero two six zero one five six four one. इस व्हाट्सएप नंबर पर आप लोग हमें वीडियो बना करके भेज सकते हैं। तो काफ़ी धीमी गति से अमौसी रेलवे स्टेशन को पार करती हुई अपनी लखनऊ शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन। और सामने आप सभी को पेट्रोल पंप का सेट जो है वो यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। दोस्तों अमौसी रेलवे स्टेशन पर पेट्रोल की लोडिंग और अनलोडिंग होती है। यहाँ पर भी देख सकते हैं दीवार आप सभी को बनी हुई नज़र आ रही होगी। ये दीवार बनाने का भी बहुत फ़ायदा है। फ़ायदा ये है कि जितने जानवर हैं दोस्तों वो दीवार को क्रॉस करके ट्रैक पर नहीं आएंगे और रेल की हानि नहीं होगी। तो सबसे बड़ा कार्य ये यहाँ पर किया जा रहा है, देख सकते हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो कानपुर लखनऊ रेल प्रखंड का आप लोगों को ज़रूर अच्छा लगा हो होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए। तब तक के लिए नमस्कार।